नमस्य दोस्तों, मैं आपको होस्ट और दोस्त महिश, आपका स्वाइट कताव मेरे यूच्व चैनल पर आज के वीडियो में मैं देनी जा रहा हूँ आपको एक प्रोड़क्ट रिव्यू हाला कि मैं अपने चैनल पर कभी प्रोड़क्ट रिव्यूस नहीं देता और इस प्रोड़क्ट को इस्तमान करने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मुझे आपको इस प्रोड़क्ट के बारे में जानकारी देनी चाहिए तो आज हम बात करेंगे Dyson V11 Absolute Pro के बारे में आज का वीडियो थोड़ा लंबा होगा इसके लिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ तो ये है Dyson V11 Absolute Pro वैक्टिम क्लीर जिसके क्रीमत अभी बाजार में 56,600 है और मैंने इसे बारे में इसे बारे में 40,800 में पर्चिस किया पहले जानते हैं हमने इतना महंगा वैक्टिम क्लीर क्यों खरी लाए इसके तीन कारण है पहला हम लोग अपने घर की सारे साफ सफाई खुझ से करना पसंद करते हैं दूसरों के साफ सफाई ले हमें उतनी पसंद नहीं आती दूसरा हमने बहुत सारे vacuum cleaners को compare किया और उसके बाद जो सपाई हमें चाहिए थी जितनी strong सपाई हमें चाहिए थी उस हिसाब से Dyson के vacuum cleaners ही हमारे requirements को fit back रहे थे अलाकि Dyson के सारे products बहुत ही महिने होते हैं फिर भी जब हमने features को compare किया तो यह पाया कि Dyson के vacuum cleaners में जो features हैं वो किसी और company के vacuum cleaners में नहीं पाया जाता है Dyson V11 Absolute Pro के इतने features हैं कि यह इस product को बिलकुल एक पैसा वसूल product बनाते हैं Dyson हर साल January और February के पीच में anniversary sale लाती है जिसमें वो 10-15,000 तकी शूल देती है इससे Dyson के सारे products value for money बनाती है हमारा तीसरा और सबसे बड़ा कारण यह था कि हमारे पास जो carpet है उसे साफ करने के लिए हमारा पुराना vacuum cleaner उतना effective नहीं था और धीरे दिले उस carpet पे धूल जम रही थी चलिए अब जानते हैं Dyson V11 Absolute Pro के features के बारे में जो इसे value for money बनाती है पहला feature Dyson V11 Absolute Pro बहुत ही trendy looking और modern looking product है इसका जो handheld device है यह किसी Star Wars की gun की तरह दिखता है काफी strong और काफी sturdy है हाला कि यह पूरा plastic material है यह काफी strong product है इस product की दूसरी खोबी यह है कि यह codeless है यह attached battery के साथ में आती है जो इसे codeless बनाता है यह vacuum cleaner आप घर के किसी भी कोने में इस्तमाल कर सकते हैं और अपने कार में भी इस्तमाल कर सकते हैं इस vacuum cleaner के तीसरी खोबी इसके cleaning modes है eco mode जो कि normal floor cleaning के लिए use होती है medium जो कि auto mode भी कहलाती है अगर आप अपने vacuum cleaner का वेवार carpets और floor tiles के बीच में लगतार करने वाले हैं तो आप medium या auto mode चुनें जिसे कि यह machine automatically अपने power को adjust कर सकें इस vacuum cleaner का तीसरा mode boost mode है जो कि सिर्फ carpets के लिए बना है जिसमें इस vacuum cleaner की suction power सबसे ज्यादा होती है इस vacuum cleaner का चौथा सबसे बढ़िया feature इसका battery है जो कि इसे थोड़ा भारी तो बनाता है पर इसे काफी powerful भी बनाता है जैसा कि आप देख रहें eco mode में 78 minutes का battery run time देख रहा है हाला कि Dyson plane करती है कि यह eco mode में 60 minutes run time देगा पर यह depend करता है कि आप कौन सा attachment fuse कर रहे हैं और आपका clean area कैसा है medium या auto mode में यह battery आपको लगभग 40 minutes का run time देगी और boost mode में लगभग 10 minutes का run time देगी यह इस battery का charger है और यह आप कहीं भी plug-in कर सकते हैं और यह battery लगभग 3-4 घंटों में fully charge हो जाता है यह vacuum cleaner 91 watt hours का power generate करता है Dyson V11 से पहले का model Dyson V10 लगभग 66 watt hours का power generate करता था इस battery से लगभग 1 घंटे का continuous cleaning कर सकते हैं यह है मेरा पुराना vacuum cleaner इस vacuum cleaner से आप ज्यादा से ज्यादा 10-15 minutes की continuous cleaning कर सकते हैं अगर इस vacuum cleaner से आप 15 minutes से ज्यादा की continuous cleaning करेंगे तो यह अपने आप बंध हो जाएगा और इसके motor को लगभग 20-30 minutes का idle time की जरुत होगी इसके cooling के लिए इस vacuum cleaner के इस जगह पे motor pits है और यह जो आप उभार देख रहे हैं यह in tunnels से होकर यह motor हावा को अपनी तरफ खीजता है जिससे इस chamber पे एक cyclone effect होता है इस वचर से 185 air watt का suction create करता है इसका पिछला version V10 151 air watt का suction create करने में suction था Eureka folks इस vacuum cleaner का power को air watts में नहीं बताती उन्होंने अपने site पे mention किया है कि यह model 1600 mm of water column का power generate करती है और यह air watts में कैसे translate होता है यह मुझे नहीं मालूँ Dyson V11 का छटा सबसे अच्छा feature यह है कि यह कब noise ही है आप देख सकते हैं मेरे पुराना vacuum cleaner ऐसा आवाज करता है और उसके मुकाबले Dyson V11 इतना आवाज करता है यह 71 decibels का आवाज है और बाकी के vacuum cleaners almost 100 decibels का noise produce करते हैं साथवा अच्छा feature यह easy to connect है और easy to operate भी है इस product का आठवा सबसे अच्छा feature इसके attachments और tools है यह vacuum cleaner साथ अलग tools के साथ में आता है जिसके बारे में आपको मैं अभी जानकारी दूँगा इसके अलावा इस vacuum cleaner में एक extension wand और दो अलग अलग तरह के extension attachments भी आते हैं इसके साथ में एक clip भी आता है जो कि आप extension wand में लगाकर cleaning के समय दो attachments अपने साथ में carry कर सकते हैं इस vacuum cleaner का नवा सबसे बढ़िया feature इसका LCD display है और इसके साथ में ये एक selection button भी आता है जिससे आप modes को change कर सकते हैं इस selection button को आप अगर press करके रखेंगे तो आप इसके language selection interface को access कर पाएंगे आप जब भी tap करेंगे तो ये selection change होगा हमें language English ही रखना है तो मैं पूरा scroll करके English पे ले आऊँगा और फिर long press कीजिए और cross or check में आप toggle कर सकते हैं प्रेस करके फिर check पे जाकर long press कीजिए जिससे आपका language selection हो जाएगा इसके अलावा भी इस LCD display की खूबिया ये है कि ये आपको instantly error messages बताएंगी और उस error को आप कैसे fix कर सकते हो ये भी steps बताएंगी जैसे कि ये vacuum cleaner का filter है इस filter को मैं जब पूरा खोल दूँगा या ठीक से ये filter नहीं लगा होगा तो ये error message flash करेगा और ये machine खुद ही बताएगी कि आपको क्या करना है इसे fix करने के लिए तो मैं फिर से इसे लगा देता हूँ और ये machine करी है अगर cleaning करते समय आपकी machine में कोई debris फस्ट जाती है तो ये fix करका alert देगी और फिर ये आपको बताएगी कि कहां कहां पे आपको debris के लिए check करना चाहिए ये सब करने के बाद अगर आपकी machine से debris निकल जाती है इस वैक्यम cleaner का दस्वाद सबसे अच्छा फीचर इसका auto mode है जिसमें flow type को देखकर ये machine कुदी decide करता है कि इसे कितना suction power चाहिए जैसे आप देख सकते हैं कि ये carpet पे चल रहा है तो आटमाटिकली boost mode में चला गया है और remaining battery इसके 23-24 minutes के लिख रही है और जिसमें मैं इस वैक्यम cleaner को फ्लोर पे लापता हूँ ये आटमाटिकली खोड़ा कम suction power में चले जाती है इफो मोर में चले जाती है और remaining battery 46 minutes की लिखाती है इस वैक्यम cleaner का 11 सबसे अच्छा feature इसका dirt management है आप इसके extensions को काफी असानी से खोड़ सकते है और काफी असानी से इसे empty देख सकते है dirt bin को ऐसे निकाले और फिर इसे पानी से धोले वैक्यम machine को brush या किसी wet cloth से भी आप साफ कर सकते हैं स्पेटर की cavity में अट्यूवे dirt को निकालने के लिए ऐसे हलके tap करें dirt bin को वापस वैक्यम cleaner में कुसाने के लिए इस तरह cavity में बिठाएं और हलके से tap करें इस वैक्यम cleaner के attachments भी काफी आसानी से खुल जाते हैं और अलग भी जाते हैं दूसरे वैक्यम cleaner के attachment कुछ ऐसे लगते हैं जो कि अगर आप बहुत जादा जोर से लगा दे तो खुलने में असानी नहीं होती है और अगर ठीक से न लगाया जाए तो operate करते समय यह खुल भी सकती है इस बैक्यम प्लेयर का जो अगला सबसे अच्छा फीचर है यह उसका wall mount charging port है यह wall mount पिल्कुल ऐसे भी बार को लगाया जाता है इसके साथ में screws भी दिये जाते हैं यहां पे दो screws लगते हैं उसके बाद यह unit अपली जी और charger के charging port को ऐसे अंदर कीजी और इधर में आप ऐसे इस charging port को बिटा दीजिए बिठाने के बाद आप ऐसे इसे control कीजिए इसके पीछे में wire को adjust कीजिए और यह जो wall unit है इस पर यह charging unit इस तरह से push करके बिठा दीजिए और इसके साथ आप दो attachment भी रख सकते हैं आपका vacuum cleaner charging unit ऐसे आकर बैट और खुद बखुद चार्च होने लगेगा हर साल डाइसन इंडिया वेबरी के मैंजर में anniversary डील लाती है जिसमें डाइसन के लगबख हर product और models पे 15-17,000 की चूट होती है और यह product साती है दो साल की warranty और 30 दिनों की return policy के साथ तो आईए आप देखते हैं इसके extension tools और attachments को यह extension wand है जिसे आप machine से connect करके कोई भी floor cleaning attachment को इससे attach करके आप use कर सकते हैं यह wand storage clip है यह बहुत ही अच्छी तरह से बना हुआ है जैसके आप देख सकते इसके corners पे rubber fit है ताकि इस wand पे जब यह clip लगे तो इस wand पे scratches ना हो इस clip के मदद से आप दो attachments attach करके इसे floor cleaning के समय carry कर सकते हैं यह attachment dog drive cleaning head कहलाता है यह auto mode के cleaning के लिए best है इसकी मदद से आप floor tiles और carpet के बीच transition करके दोनों को ही एक साथ में clean कर सकते हैं बिना attachment change किये हुए अगर आप सिर्फ floor tiles clean करना चाहते हैं तो यह attachment जो की soft roller cleaner head कहलाती है आप इसे use कर सकते हैं इस attachment को mini soft dusting brush कहते हैं यह delicate surface के लिए use किया जाता है जैसे कि आपके laptop का keyboard या photo frames यह attachment mini motorized tool कहलाता है यह sofa और cushions के cleaning के लिए best होता है इसे crevice tool कहते हैं यह sofa के corners या फिर आप अपने car में सफाई कर रहे हैं तो आपके car के seat के corners में जाकर यह सफाई कर सकता है यह combo tool है जो कि mini soft dusting brush और crevice tool का combination है इसमें आप देख सकते हैं यह crevice tool जैसा ही है यह भी corners में जा सकता है यह थोड़ा सा चोड़े move वाला है और इसके साथ में यह brush भी दिया गया है जो कि आप दोनों ही एक साथ में इस्तवाल में ला सकते हैं यह quick release up top attachment कहलाता है इसके मदद से आप उन top corners पे जा सकते हैं जहाँ पे usually आपके हाथ नहीं पहुँचेंगे जैसे कि AC के internal unit के top या पंखों के blades के उपर इसे flexible extension hose कहते हैं यह लगबग 55 cm तक stretch हो सकता है और इसके मदद से आप refrigerator या किसी और furniture के नीचे में अपना vacuum cleaner ले जाकर सफाई कर सकते हैं यह tool mattress और curtains को साफ करने के लिए होता है इसके attachments भी काफी आसानी से पानी में धूल सकते हैं सारे के सारे attachments पानी में धूल सकते हैं बाकी के जो brush है उनको खोलने के लिए यह जगा बनी लिए है आप किसी coin या किसी ऐसी चीज को लेकर आप इसे कुमाईए और यह एंसे खुल जाते हैं इसके बाद इसे आप आसानी से पानी में दो सकते हैं पानी में धूने के बाद आप इसे वापस से इसे fit करते हैं और चाली की मदद से यह coin की मदद से फिर से इसे clockwise घुमाकर लॉक कर सकते हैं वैसे ही आप इसे भी खोल कर बाहर निकाल सकते हैं इस filter को भी आप महिने में एक बार बाहर निकाल कर क्लीन कर सकते हैं पर ध्यान रहे कि आप इस filter को जब धोएं तो लगपक 24 घंटे तक बाहर ही रखें और इसे सूखने दें तो दोस्तों अब तक हमने जाना टाइसन V11 Absolute Pro की क्या-क्या खूबिया हैं तो अब जानते हैं इस वैक्यूम क्लीनर में क्या-क्या खामिया हैं यह वैक्यूम क्लीनर काफी बड़ा है और इस वैक्यूम क्लीनर का वच्चन लगपक 2-3 kg के बीच में है जिसके कारण इस वैक्यूम क्लीनर के साथ में एक गंटे का ओपरेशन आथों पर थोड़ा स्ट्रेस देता है तूसरा इशू यह है कि अगर आप यह सॉफ्ट रोलर क्लीनर हेड यूज़ करते हैं तो इनसानों और जानवरों के बाल अगर इसमें फस जाए तो इसे निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तीसरा इशू यह है कि V11 Absolute Pro में यह बैटरी डिटाचबल नहीं है इसे आप बदल नहीं सकते हैं अगर आपका घर बड़ा है और आपको एक घंटे से ज्यादा की क्लीनिंग टाइम की जुरुत है तो आपको V11 Absolute Pro विट स्वापबल बैटरी लेनी होगी जो की साथ से 8000 ज्यादा मेंगा होगा उसमें आपको डिटाचबल बैटरी मिलेगी और एक स्पेर बैटरी मिलेगी इस वैक्यूम क्लीनर के साथ में जो अगला इश्यू है वह इसके ट्रिगर का है इस वैक्यूम क्लीनर को चलाने के लिए बटन नहीं है बट यह ट्रिगर जो कि जब तक यह ट्रिगर दबा रहे पूली चार्ज होने में अगला इशु इस Vacuum Cleaner का या है कि इसमें कोई वेट्ड अप्षिन नहीं है अगर आपको cigarette कर नी है तो आपको दूसरा Vacuum Cleaner लेना होगा यह सर्फ dry home cleaning के लिए ही बनी हुई है तो इस लिस्ट में आप देख सकते हैं डाइसन के वाक्यूम प्रेनर्स के अलग-अलग मॉडिल्स और उनके ट्राइसिस तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारा आज का वीडियो पसद आया होगा आपका मातुकूर्न समय देने की जानेवाद आपका दिन शोभाओ